गुरुजी, आज के इस अंक में हम बात कर रहे हैं वेरिकोसेल की। ये एक ऐसी समस्या होती है जिसमें नसें सिकुड़ जाती हैं, नसों में बहुत ज़्यादा दर्द भी होने लगता है, शरीर एक तरह से हमारा गल जाता है या ये कहें शरीर सूख जाता है। ऐसे में ये समस्या के बारे में हम आपसे विस्तार में जानना चाहेंगे और आपका शोध क्या कहता है इस बीमारी के बारे में।
देखिए, जब किसी का वायु रोग नसों के अंदर अपनी गिरफ्त में ले लेता है तो खून की नसें जो हैं, आने जाने वाला खून ऐसे जैसे नाली के अंदर कीचड़ जम के पानी बहना बंद हो जाता है, ऐसे इसका बहाव बंद हो जाता है। और जैसे कपड़े में मावा दे के कपड़ा सूख के अकड़ता है, ऐसे शरीर अकड़ जाता है। यहाँ तक कि रोगी चारपाई पे पासा पलटने के लिए भी दूसरे आदमी को पुकारता है और इसको सोए सोए बेडसूल भी हो जाते हैं। और इस रोग का उपचार आज पूरे संसार में मेडिकल साइंस में, आयुर्वेद में, यूनानी में, होम्योपैथिक में, नेचुरल चिकित्सा में बिल्कुल नहीं है, क्योंकि उन्होंने थ्योरियाँ पढ़ी हैं, थ्योरी के अनुसार उपचार करते हैं। परंतु मेरे पास इसका उपचार ऐसे है जैसे खेत में से गाजर मूली निकालना, क्योंकि मैं हकीम हूँ, मैंने नाड़ी का ज्ञान सीखा है, मैं मशीनों से टेस्ट नहीं करता, मैं रोगी से नहीं पूछता, किसी कागज़ पत्र को नहीं देखता। मेरा नियम है बुधवार की मैं छुट्टी रखता हूँ, गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में नाड़ी परीक्षण करता हूँ। जिस दिन भी रोगी मेरे पास आता है उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसता है। सुबह नौ से दस के अंदर उसका नामकरण किया जाता है। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करता हूँ। नाड़ी परीक्षण में मैं बोलता हूँ कि आपको दवाई है। फिर उसके बाद जो मैं दवाइयाँ देता हूँ, खाने के या पीने के, मालिश करने का तेल है, <clears throat> जो मैंने तेल मालिश करने का बनाया गया बनाया है, इस तेल की जब उस रोगी के शरीर में मालिश की जाती है, मालिश करने के आधे घंटे बाद उसका शरीर जैसे सर्दी में रबड़ बिल्कुल अकड़ जाती है और थोड़ी सी गर्मी लगने के बाद फिर मुलायम हो जाती है, ऐसे उसका शरीर मुलायम होके दर्दें समाप्त हो जाती हैं। और जो रोगी चारपाई पे अपनी साइड नहीं पलट सकता था, वो दस कदम चलना भी शुरू कर देता है। ये मेरे उपचार में है।
क्योंकि मुझे दस हज़ार जड़ी बूटियों की पहचान है जिनसे मैं दवाइयाँ बनाता हूँ, और मेरी दवाई किसी भी फार्मेसी में नहीं बनती। मेरी अपनी फार्मेसी दवाइयाँ बनाने की। जितनी भी मेरी दवाइयाँ हैं ये रजिस्टर्ड है, पेटेंट हैं, परंतु मार्केट में आपको किसी को नहीं मिलेगी। ये ये दवाई उसी रोगी को दी जाएगी जिसका नाड़ी परीक्षण किया जाए। नाड़ी परीक्षण के बाद भी उससे शर्त होती है कि परहेज करें तो दवाई ले, परहेज नहीं करें तो दवाई नहीं लेना। मेरे परहेज बहुत सख्त हैं। ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पीना, पानी हल्का गर्म पीना, उसके अंदर लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के पीना, तो जाके दवाइयाँ पूरा काम करती हैं। और गटागट पानी नहीं पीना, एक गिलास पानी पीने में कम से कम 10 से 15 मिनट का समय लगाना पड़ता है। अब जो भी ऐसे रोगी मेरे पास आते हैं, किसी का डेढ़ महीना, किसी का दो महीने उपचार होता है, चाहे वो बीस साल से चार पाई एड़ियाँ रगड़ रहा है, जिस दिन मेरे आश्रम में आता है उसी दिन से चार पाई से एड़ियाँ रगड़ना बंद हो जाती है। आज मैंने पूरे संसार को, आयुर्वेद को, यूनानी को, होम्योपैथी को, एलोपैथी को, सबको चेतावनी दी है कि जिस रोगी का उपचार करा के आप थक चुके हैं, जिसका रोग आपकी समझ से बाहर है, रोग बजाय घटने के बढ़ रहा है, उस रोगी को आप बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में लाइए। जिस दिन आश्रम में लाना उस दिन रात्रि दस बजे तक खिला पिला के दातन कूड़ा कुरा के बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर उसका नामकरण कराएं। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूँगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक जो भी उसके अंदर कमी पाई जाएगी उसकी M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में नब्ज में हो जाएगी। नब्ज में जो भी बीमारी मिली वो सब दवाइयाँ इकट्ठी दी जाएंगी। ये दूसरे डॉक्टर हकीमों जैसा नहीं है कि जो रोग है उसी की दवाई देनी है, उससे जो शरीर के अंदर साइड इफेक्ट पड़े वो सारी दवाइयाँ दी जाती हैं। अब दवाई खाने के बाद जब उसके शरीर में मालिश करते हैं तो पहले दिन जो ऐसा अकड़ा हुआ मरीज है उसको तीस परसेंट का आराम मिल जाता है। फिर उसके बाद आस्ता आस्ता पंद्रह दिन में साठ से सत्तर परसेंट आराम मिल जाता है। एक डेढ़ महीने में वो बिल्कुल पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाता है। ना दवाई खानी पड़ती है, ना मालिश करनी पड़ती है, ना ही किसी को कहना पड़ता है कि अब मुझे तकलीफ़ है, और उसके बाद दवाई खाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। एलोपैथिक में जाओ, आयुर्वेद में, यूनानी में, होम्योपैथिक में, जब तक जिएंगे एक बार कोई दवाई स्टार्ट करा दी तब तक खानी पड़ेगी। परंतु मेरे Swasth Vichar में दवाई उतने दिन खानी है जितने दिन तक आपको रोग है।
तो ऐसे रोगी जो भी हैं जिनका शरीर बिल्कुल जवाब दे चुका है, जो चार पाई पेटियाँ रगड़ रहे हैं, ये बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आइए। जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूंगा। <clears throat> नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक जो भी आपके अंदर कमी पाई जाएगी दवाइयाँ दूंगा और उसी दिन आपको पच्चीस से तीस परसेंट आराम भी कर दूंगा।